Hello guys, Welcome to our YouTube channel Job کی News यूज हम बात करने वाले हैं Twitter campaign के बारे में हम start करने वाले ह swings Twitter campaign already started है बहुत सारे YouTubers ने start कर रखा है GDS का result जो cycle 2 का पेंडिंग पड़ा है MP, हर्याना, राजथान और असाम का उसके लिए Department को हम एक Twitter campaign के जरीए है हमारी बात पहुचाना चाहते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं कि हमें Twitter पे क्या trend करवाना है तो ये दो hashtag आपको दिख रहे होंगे सबसे पहला है we want GDS result तो आपको ध्यान से देखना होगा कोई भी गलती नहीं करनी है hashtag लगाते time पे वी में W बढ़ा होगा want में भी W GDS में भी G बढ़ा होगा और रजल्ट में भी और यहां पर जो under sport है वो आपको देनी होगी यहां पर जैसे कि आप देख सकते हैं और दूसरा जो hashtag आपके लिए है वो है declare GDS result soon तो आपकी sport के बिना ये काम नहीं हो सकता है एक यूटूबर के वीडियो बनाने से ना तो कोई डिपार्टमेंट रेजल्ट निकालता है कि यह वो रेजल्ट तभी निकालेगा या तो ट्वीटर पे campaign चलेगी या फिर कोई protest होता है तभी डिपार्टमेंट एक्टिव होता है अदर्वाइज यूटूब पे वीडियो बनाने से आपको मैं टेंटेटिव डेट्स बताता रहूं उससे कोई फायदा नहीं है हमारा रेजल्ट खुद लेके आएंगे हम तो इसलिए ट्वीटर campaign बहुत सारे यूटूबर्स हैं उन्होंने भी स्टार्ट कर रखा है लगाता तीन चार दिन से तो हम भी उनको स्पोर्ट करने के लिए ट्वीटर campaign चला चुके हैं और ट्वीट दिखा देता हूं आपको कैसे करना है और क्या करना है अब देख सकते हैं इंडिय post office को आपको tag करना होगा और PMO India को tag करेंगे तब ही जाके जो इंडिया पूस्ट वाले हैं वो आपका reply देंगी फिर इसके बाद आपको नीचे दोनों hashtag लगाने हैं जैसे कि आप देख सकते हैं description में भी मैं आपको link दे दूँ है hashtag का वहां से copy करके भी आप use कर सकते हैं उसक के लिए भी मैं request करता हूँ उनको कि आप भी इस Twitter campaign में हिस्सा लें और जो result है cycle 2 का उसको लाने में हमारी मदद करें और जो cycle 3 का result होगा उस पे भी effect जरूर पढ़ेगा इससे कि जल्दी से जल्दी result आएगा तो यहां पे आप देख सकते हैं मैंने tweet किया था तो इस परकार स आपको tweet करना है और hashtag जरूर लगाना है आपको जो भी आपकी query है MP का result हो अरियना का result हो आसाम का result हो राजस्तान का result हो जो भी result हो वो आपको यहां पे mention करना है आपकी जो भी query है वो mention करनी है और hashtag जरूर लगाते रहना है आप चाहें तो मेरे को retweet कर सकते हैं मेरी ID आपको उ दिखरी होगी और जैसे कि आप देख सकते हैं मेरी नितिन डाटी का नाम से और यह पर रिट्वीट भी कर सकते हैं या फीर इंडियन टॉक्स नाम का एक यूट्यूब चैनल है उसको भी आप जाके उसके ट्वीटर एंडल पे आप रिट्वीट कर सकते हैं और आपकी स्पोर की जरूरत है तो इसके बिना ये काम नहीं हो पाएगा अगर 1500 बंदे भी स्पोर्ट करेंगे तो आपके रिजली कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ ना कई तो और अगर इंफोर्मेशन आपको अच्छी लगी है तो प्लीज ट्वीटर कैंपेंड में हि इतनी स्पोर्ट मिलती है जैहिन